दोस्तों, फाइनली National Scholarship का जो ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है उसे शुरू कर दिया गया है। National Scholarship के तहत आपको दो प्रकार की छात्रवृत्ति के लिए आवेदन लिया जाता है। पहला है Pre Matric. Pre Matric में कक्षा नौवीं दसवीं तक का जो भी कैंडिडेट होंगे वो आवेदन करेंगे और वही Post Matric में ग्यारहवीं बारहवीं ग्रेजुएशन वाले जो कैंडिडेट होंगे वो आवेदन करेंगे। तो दोनों की जो प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, हम आपको डिटेल में समझाएंगे कि Post Matric scholarship और Pre Matric scholarship का जो लाभ है आप कैसे ले सकते हैं, कैसे इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे इसका आवेदन होगा, कब तक आवेदन आप कर सकते हैं, जिसकी पूरी जानकारी आपको डिटेल में समझाने वाले हैं। इसलिए इस video को आप अंत तक जरूर देखिएगा। Video अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक करिएगा, साथ ही चैनल को जरूर Subscribe करिएगा ताकि आने वाले हर एक video की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी बताते हैं स्कॉलरशिप के बारे में। सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउज़र है उसे ओपन करें, गूगल में सर्च करें online update S T M dot in, आप इस Website पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद एक ऑप्शन आपको मिलता है सर्च का, मोबाइल से करेंगे तो थ्री लाइन मिलेगा, वहाँ भी सर्च का ऑप्शन मिलेगा। आपको इसमें लिखना है National Scholarship. जैसे ही आप National Scholarship लिखते हैं उसके बाद आपको सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करेंगे आपके सामने एक आर्टिकल मिलेगा National Scholarship का, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे यहाँ पे सारी जानकारी बताई गई है National Scholarship क्या है, इसमें कैसे आवेदन करना है, इसका क्या उद्देश्य है, इससे क्या आपको बेनिफिट मिलेंगे और क्या-क्या दस्तावेजें आपको लगेंगे वो आप यहाँ से देख सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए नीचे आपको डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड कर दी गई है, आप डायरेक्ट इस पर क्लिक करके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आपको बता दें National Scholarship का लाभ लेने के लिए अगर आप नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं या उससे ऊपर की पढ़ाई करते हैं तो इसका आप बेनिफिट उठा सकते हैं। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का सेक्शन आएगा जहां पे आपको देखने को मिलेगा क्लिक here बाईस तेईस के लिए, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। और आप इनका ऑफिशियल Website पे भी आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं registration is open for application बाईस तेईस के लिए ये स्टार्ट हुआ है कल से ही, लेकिन इसका लिंक आज से प्रॉपर काम करना स्टार्ट कर दिया गया है। अब यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर करते हैं कि अभी फ़िलहाल जो आवेदन की प्रक्रिया है Pre Matric के लिए या Post Matric scholarship के लिए, तो सिर्फ और सिर्फ वैसे छात्र छात्राओं के लिए जो एससी से आते हैं वैसे ही छात्र छात्राएं आवेदन कर सकते हैं। यहाँ भी आपको लिंक मिलता है, डायरेक्ट इस पर क्लिक करेंगे तो यहीं पे आ जाएंगे आप अप्लाई करने के लिए। इस पर जब क्लिक करेंगे कंप्लीट गाइडलाइन है, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। कुछ गाइडलाइन हम समझा देते हैं, बाकी आपको समझना होगा। जैसे जो भी डिटेल डालेंगे, जैसे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे तो आपको एजुकेशनल जो सर्टिफिकेट है उसके अनुसार ही डालना है। डोमिसाइल स्टेट में जैसे अगर मान लीजिए आप बिहार स्टेट के रहने वाले हैं, अपना पढ़ाई आप दिल्ली में कर रहे हैं, तो उस एक में डोमिसाइल स्टेट का जो एड्रेस होगा आपका बिहार का होगा, ये नहीं कि आपका दिल्ली का होगा, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे स्कॉलरशिप कैटेगरी में बताया गया कि Pre Matric के अंतर्गत नौवीं दसवीं के जो छात्र छात्राएं हैं आवेदन दे सकते हैं और Post Matric के अंतर्गत इलेवन ट्वेल्थ इससे एबव जितने भी छात्र हैं, जैसे ITI, BSc, BCom, BTech, medical या किसी भी प्रकार की तैयारी करते हैं टॉप क्लास का भी, तो आप इसके अंतर्गत Post Matric में आएंगे। तो ये कंप्लीट गाइडलाइन है, ये सभी गाइडलाइन को आप पढ़ सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको टर्म्स को इनका एक्सेप्ट करना है सभी को। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू का, कंटिन्यू वाले पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो आपके सामने फ्रेश फॉर्म खुलेगा जो कि बाईस तेईस के लिए रहेगा। इस फॉर्म को बहुत ही बारीकी से आपको भरने की आवश्यकता है। अगर थोड़ा सा भी मिस्टेक करेंगे तो फिर फॉर्म रिजेक्ट होने की हंड्रेड परसेंट संभावना होती है। यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, जिस राज्य के आप निवासी है आप उस स्टेट को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको अपना श्रेणी सिलेक्ट करना है। श्रेणी के अंतर्गत जैसे हमने आपको पहले क्लियर किया कि Pre Matric में सिर्फ और सिर्फ नाइन टेंथ के छात्र आएंगे और Post Matric के अंतर्गत इलेवन ट्वेल्थ उससे ऊपर जितने भी छात्र हैं वो यहाँ पे आते हैं। तो इस अकॉर्डिंग आपको डिटेल बताना है। अपना नाम यहाँ पे फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे स्कॉलरशिप कैटेगरी में आपको बताना होगा, तो यहाँ पे स्कॉलरशिप स्कीम ही सिलेक्ट होगा। उसके बाद आपका जो भी जाति होगा, तो सिर्फ अभी हमने क्लियर किया कि एससी वाले जो छात्र हैं अभी उनका आवेदन प्रोसेस स्टार्ट हुआ है। हो सकता है कुछ दिन बाद आप video देख रहे होंगे तो हो सकता है अदर कैटेगरी का भी यहाँ पे स्टार्ट हो चुका हो, तो आप आकर एक बार ज़रूर ये चीज़ चेक कर लीजिएगा। उसके बाद आपका पारिवारिक इनकम जो है जितना भी होगा आपको यहाँ पे बताना है कि कितना इनकम है। जैसे एक लाख या एक लाख से अधिक है तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ अपना बताना है। कैलेंडर खुलता है, कैलेंडर में सबसे पहले आप आपको ईयर डालना है, फिर आपका जो भी मंथ होगा उसको सिलेक्ट करना है, फिर आपका जो भी डेट होगा उसको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे देखेंगे तो जेंडर बताना है, मेल है फीमेल है। उसके बाद एक मोबाइल नंबर देना है, एक ईमेल आईडी देना है। ईमेल आईडी देना ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपके पास है तो आप ज़रूर इसे डाल दें। उसके बाद आपका जो भी संस्थान है जहाँ से आप पढ़ाई कर रहे होंगे, जैसे अगर मान लीजिए आप इलेवेंथ में कहीं पढ़ाई कर रहे हैं तो उस संस्थान का जो भी राज्य होगा उसको सिलेक्ट करना है। अगर बिहार के है, अदर स्टेट में पढ़ाई कर रहे हैं तो स्टेट आपको अदर ही सेलेक्ट करना है जहाँ पढ़ाई कर रहे हैं। उस जिले के अंतर्गत जहाँ भी आपका कॉलेज होगा जिस स्टेट के अकॉर्डिंग जिस ज़िले में, तो उस ज़िला को चयन करेंगे। फिर आप अपना इंस्टीट्यूट का यहाँ से क्या करेंगे, नाम सेलेक्ट करेंगे कि इसमें से किस इंस्टीट्यूट में आप पढ़ाई कर रहे हैं, आपके इंस्टीट्यूट का नाम इस लिस्ट में है या नहीं है, ये भी देखना होगा। अगर इस लिस्ट में नाम नहीं है तो इसका मतलब अभी आप आवेदन नहीं दे पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कोर्स का नाम आपसे पूछा जाएगा कि किस प्रकार का कोर्स करते हैं। उसके बाद जो भी आप अकाउंट देंगे जिसमें पैसा आपको लेना है उनका I F C code डालना है, उस I F C code को कंफर्म करना है, फिर अकाउंट नंबर देना है, अकाउंट नंबर को कंफर्म करना है। अब यहाँ पे एक चीज़ डिटेल में ध्यान रखिएगा, अकाउंट नंबर आप स्टूडेंट का ही डालें, आप खुद का डालें, ये नहीं कि आप अपने माता या पिता को डालें, फिर डालेंगे तो समस्या आपके साथ हो सकता है। यहाँ पे पहचान विवरण में आपको सिलेक्ट करना होगा कि यहाँ पे कौन सा विवरण आप देना चाहते हैं। आधार कार्ड है तो आधार कार्ड को सिलेक्ट करें, अगर आधार कार्ड नहीं है तो बैंक अकाउंट को भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आधार नंबर आपको डालना होगा, फिर कैप्चा को डालना है, फिर एक ऑप्शन मिलता है रजिस्टर का, आप इस पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद इस प्रकार एक आपको स्टूडेंट एप्लीकेशन आईडी मिलेगा। इस आईडी को आपको क्या करना है, कॉपी करके आपको नोट डाउन करके रख लेना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू का, इस पर क्लिक करेंगे। अब आपको वो आईडी और पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर भी भेजा जाएगा। आईडी आपको यहाँ पे जो मिला है वही रहेगा, पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ हो जाता है। तो उस पासवर्ड को डालेंगे, जो पासवर्ड आपको मिला है या अपना डेट ऑफ बर्थ को डालेंगे। फिर नीचे में एक कैप्चा मिलेगा, उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे, जो मोबाइल नंबर आप दिए होंगे उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी डालने के बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको पासवर्ड चेंज करने की आवश्यकता पड़ेगी। पासवर्ड इसी प्रकार चेंज होगा, जैसे एक आपको छोटा लेटर, एक बड़ा लेटर, एक अंक, जैसे जीरो से नाइन के बीच में एक सिंबल होना चाहिए। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका पासवर्ड सक्सेसफुल चेंज होगा। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद स्टूडेंट का जो भी डिटेल आपने पहले से फिलअप किया था उस सभी डिटेल को यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ से अपना जाति को सिलेक्ट करेंगे, फादर का नाम डालना है इस कॉलम में, फिर मदर का नाम जो भी होगा इस कॉलम में डालना है, अपना इनकम डालना है। यहाँ पे जहाँ भी आपने एडमिशन लिया उसका क्या एकेडमिक ईयर है उसको डालना है। फिर यहाँ पे आपका रोल नंबर जो मिला होगा जहाँ भी आपने एडमिशन लिया वो डालना है, अपना सेक्शन को डालना है। और यहाँ पे देखेंगे आपसे पूछा जाता है कि प्रेजेंट क्लास कोर्स के बारे में पूछा जा रहा है कि प्रेजेंट में आप क्या कर रहे हैं, उस कोर्स को यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। साथ ही प्रेजेंट जो कोर्स कर रहा है किस ईयर में आप अभी फिलहाल पढ़ाई कर रहे हैं उसको यहाँ पे आप बताएंगे। उसके बाद मोड ऑफ स्टडी आपको सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पे रेगुलर फुल टाइम ही आपको सेलेक्ट करना है। प्रेजेंट क्लास जब आपका स्टार्ट हुआ होगा वो डेट को आपको यहाँ पे डालना है। फिर आपने जो प्रीवियस ईयर्स जो भी पढ़ाई कंप्लीट किया होगा, जैसे अगर इलेवेंथ में एडमिशन लिया तो टेंथ आपने पास किया होगा तो किस बोर्ड से आपने किया होगा उस बोर्ड को यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा। और यहाँ पे आपको बताना होगा कि पहले प्रीवियस में आपने किस कोर्स को कंप्लीट किया, टेंथ या ट्वेल्थ को किया है, उसका जो भी ईयर होगा परसेंटेज बताएंगे, ये सभी डिटेल को डालना है। अगर आपने ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया तो ट्वेल्थ का डिटेल डालेंगे, अन्यथा इसको आपको ब्लैंक छोड़ देना है। चीज़ स्पष्ट मेंशन है, अगर नहीं लेगा तो रोल कोड के साथ रोल नंबर को आपको डालना है ट्वेल्थ का डिटेल जब आप डालेंगे तो। उसके बाद पिताजी क्या करते हैं उसको यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद स्कॉलरशिप को यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको डाउनलोड करना होगा। बोनाफाइड को यहाँ से फिलअप करके जिस इंस्टीट्यूट से आप पढ़ाई कर रहे होंगे वहाँ से इसको वेरीफाई करवा कर फिर से अपलोड करके ही फाइनल सबमिट करना है। तो अभी बोनाफाइड को आप डाउनलोड कर ले। उसके बाद इतने सारे सर्टिफिकेट को आपको अपलोड करने की आवश्यकता है, जैसे डोमिसाइल सर्टिफिकेट, आपका फ़ोटो है, आपका डिक्लेरेशन फॉर्म है, आपका फी स्ट्रक्चर है, ये कुछ डिटेल है, इनकम सर्टिफिकेट है, बोनाफाइड सर्टिफिकेट है, इस सभी को आपको अपलोड करने की आवश्यकता पड़ेगी, तब जाकर आपका फॉर्म फाइनल सबमिट होता है। तो अभी ये सभी डॉक्यूमेंट को हम रेडी करते हैं, फाइनल सबमिट नहीं करेंगे।
तो दोस्तों ये एक कंप्लीट प्रोसेस था National Scholarship का ऑनलाइन आवेदन करने का और इसका लाभ लेने का। हमने कंप्लीट जानकारी आपके साथ साझा किया। फिर भी कोई डाउट है या आप कंफ्यूजन है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। video कैसा लगा कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।